असलाव वालीकूम, कैसे हैं, आप सब तो आ जम आपके साथ शेयर करेंगे क्रिस्पी चिकन फ्रायर बनाने की रैसीपी बहुत ही ईजी, बहुत ही सिंपल तरीखे से चिकन फ्रायर बन के तयार होगा बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही शांदार लगेगा चिकन फृायर अक्सर आप कि आपने देखा होगा चिकन की कोटिं बहुत रहती ستड़ बहुत ही सक्त हो जाती है और अंदर से चिकन सॉफ्ट नहीं रहता है तो आप इस से बनाएंगे तो बहुत ही अंदर से सॉफ्ट होगा चिकन मक्खन की तना और उपर से बहुत ही क्रिस्पी कोटिंग होगी तो बिना टैम वेस की चलते हैं इस रेसीपी की तरफ तो सबसे पहले हमने यहां पर एक बाउल ले लिया पर इसमें चिकन डालेंगे तो मैंने 250 ग्राम चिकन लिया है बोलनेस च अब चिकन को मैंगरे गार कैसे बाल बहुत longest विया पर हाथ टीजपून डालेंगे याप हर आपड़ दालेंगे और ऐक चिली साँस के साथ इस अंड़ डाल देंगे अंडे से हमारी कोटिंग बहुत क्रिस्पी बनेगी तो यहां पर 4 टेबल स्पून के करीब डालेंगे कॉन फ्लोर और अच्छे से सब को मिक्स कर लेंगे बहुत ही अच्छे से यहां पर सब चीजों को मिक्स कर लेंगे कॉन फ्लोर के साथ तो अभी आपको यह थोड़ा गील गिला लग रहा होगा तो इसमें चीज डालेंगे जिससे हमारी कोटिंग बहुत ही अच्छी सी होईगी अब इसमें एड कर देंगे मैदा मैदा भी मैं यहां पर 4 टेबिल स्पून के करीब ले रही हूं अब मैदा डालके आप इसको अच्छे से बहुत ही अच्छे से यहां मिक्स कर लिए का सारी चीजों को तो अभी यह देखि बहुत ही अच्छी सी हमारी कोटिंग रेडी हो गई है चिकन पर देखि कितनी अच्छी कोटिंग हो गई है तो मैं आपको एक चिकन का पीस उठा के दिखाती हूं कि यह देखिए बहुत ही अच्छी बड़ी आसी कोटी हो गई है अब यह बिल्कुर रेडी है फ्राय होने के लिए तो यहां पे हमने तेल गरम कर लिया है तेल हमारा बहुत अच्छे से गरम हो चुका है अब इसमें सार लिद्ग थोड़ी सेट हो जा है जब हम इसको पल्टेंगे तो सारे पीसे को डाल देंगे और गोल्डन बराओं कलर आने का वेट करेंगे बहुत ही अच्छा सा सुनायरे अप गोल्डन बराओं कलर आ जाएगा जब तक हम इसको फ्राय करना है तो यह देखिए माश्या ब् ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब माइ चैनल ये देखिए कितना प्यारा सा गोल्डेंग कलर आगिया है बहुत ही मज़े का बहुत ही शांदार बनके रेडी होता है ये अंदर से एक जम सॉफ्ट बहुत ही क्रिस्पी कोटिंग उसकी तो इस तरह से जरूर ट्राइ करिएगा तो यह देखिए हमारे चिकन के पीस सारे हो गए हम इसको निकाल लेंगे तो सारे पीस इसको निकाल लेंगे हम तो यह देखिए सारे पीस मैंने निकाल लिये हैं तो चलते हैं इसके फाइनल लुक की तरफ तो माशालला बहुत ही अंदर से बहुत ही सॉफ्ट और बाहर से बहुत ही क्रिस्पी तो इस तरह से जरूर ट्राय करिएगा और कमेंट में देएगा वीडियो कैसी लगी वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में शेर कर दीजेगा और लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा तो मिलते हैं किसी और वीडियो में तिल देन अलाफिस